नमस्कार दोस्तो मैरे विंदर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारी यूटूब चैनल इंडिन रोजगार में इस वीडियो में आपको रेलवे एंटी पीसी यानि नोन टेकनिकल पॉपुलर कटेगरीज जिसकी बरती दोस्तो अभी निकली है इसके फोर्म पॉस्त में स्किल टेस्ट होने वाला है तो शुरू से लेकर लास्ट इस वीडियो को देखते रहेगा बहुत ही महत्वपून दस्तो माली जी अपने एक्जाम तो क्वालिफाई कर दिया लेकिन दोस्तो अगर आप स्किल टेस्ट में रह जाते हैं तो बहुत ही ज्यादा द कास तक देखते रहेगा तो सबसे पहले दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह मैंने ओफिशल आउटिजमेंट को ओपन कर रखा है जो कि यहाँ पर आर बी की तरफ से ओफिशल नोटिफिकेशन है एंटेपीसी की पोस्ट का तो यहाँ पर आपको क्लियर ली दिखा यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दोस्तो रिक्यूर्मेंट प्रोसेस जो आपका रहेगा वह सबसे पहले आपका जो एक्जाम होगा जिस पर कार दोस्तो आपका बेसिक लेवल का शीबिटी वन एक्जाम होगा जो की केवल क्वालिफाइंग नेचर है यानि इसके मार्क्स जो है आपके आगे वान जो final merit है उसमें नहीं जुनने वाले हैं ये केवल qualifying nature है बच्चों को छाटने के लिए जो है ये exam लिया जाएगा इसमें क्या होगा दोस्तों CBT1 में इसमें होगा दोस्तों आपका exam होगा 90 minutes आपको जो है मिलेंगी और total time आपके पास रहेगा टोटल time आपके पास 90 minutes का और total number of questions आपके पास 100 रहेंगे जर्नल awareness से आपके 40 questions mathematics से आपके 30 questions और जर्नल intelligence और reasoning से आपके यहाँ पर 30 questions रहने वाले हैं तो ये आपको clear हो गया दोस्तों जिस परकार का exam आपका group D का होगा था उसी परकार इसमें भी यहाँ पर कुछ ऐसा ही जो है रहने वाला है qualifying nature रहने वाला है तो यहाँ पर दोस्तों PWD candidates को यहाँ पर 120 minutes का time दिया जाएगा उसके साथ ही दोस्तों इसमें भी आपके नेगेटिव मार्किंग रहेगी जो भी आपके यहाँ पर CBT 1 और 2 होगा दोनों में नेगेटिव मार्किंग रहेगी 1 by 3 की उसके CBT 2 exam के लिए बुला जाएगा CBT 2 exam में क्या हुआ दोस्तों यहाँ पर देख लीजे CBT 2 exam भी आपका voice लेबस रहेगा जो कि आपका CBT 1 में है लेकिन दोस्तों जो level है वो यहाँ पर increase कर जाएगा CBT 2 में CBT 2 में यहाँ पर अलग से आपका level increase कर जाएगा यहाँ पर 90 minutes में आपको 120 मिलेंगे और यहाँ पर time duration कितना रहेगा दोस्तों 90 रहेगा तो यह भी आप ध्यान रखेगा इसमें भी आपकी जो है negative marking रहने वाली है सेम से दोस्तों थोड़ा सा high level आपका आ जाएगा CBT 2 में उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है CBT 2 के बाद यहाँ पर जो computer based aptitude test होगा computer based aptitude test के वल दोस्तों traffic assistant और station master की post के लिए होगा यह अगर आपने traffic assistant यहाँ पर station master के लिए apply करेंगे तो आपका जो है computer based aptitude test CBT जो है लिया जाएगा इसमें भी दोस्तों आपका minimum score करना होगा ब्यारिस marks का तो आप जो है इसमें qualify कर जाएंगे अगर दोस्तों आप आपने traffic assistant या फिर station master से अलग post के लिए apply किया था graduation base या फिर 10th base में तो आपका जो है एक skill test होगा जिसे आप typing skill test भी कह सकते हैं यह दोस्तों किन किन post के लिए होगा यहाँ पर clearly जो है इन्होंने लिखा हुआ है senior color come typist junior account assistant come typist senior timekeeper उसके बाद junior color come typist accounts color come typist junior timekeeper typing skill test जो है इन post के लिए लिया जाएगा और यहाँ पर दोस्तों marks of 10 typing skill test cell not be added for making merit जो आपका typing test है जिस प्रकार आपका SSC में होता है typing test उसी प्रकार का typing test रहेगा लेकिन यहाँ पर उससे थोड़ा सा कम level का रहेगा यहाँ पर आपकी जो speed होने चाहिए दोस्तों English में वो यहाँ पर 30 word per minute की और test आपका जो है किवल qualifying in nature रहने वाला है तो यह आप ध्यान रखिएगा in in post के लिए typing test होगा उसके बाद दोस्तों जो कंडेस typing test या फिर आपका computer based aptitude test होगा उसमें pass कर जाएगे तो आपका जो है यहाँ पर document verification के लिए बुला जाएगा document verification के बाद आपका जो है यहाँ पर basic medical और यहाँ पर जो है आपकी final medicalist publish कर दी जाएगी तो यह था दोस्तों कुछ आपका जो है आपका selection process जो आपकी NTPC में post निकली है junior color come typist की account color come typist की junior timekeeper की trains color की commercial come ticket color की traffic assistant की goods guard की senior commercial come ticket color की senior color come typist की junior account assistant come typist की senior timekeeper की commercial apprentice की और station master की तो कुल 13 टाइप की post है दोस्तों और उनमें से मैंने आपको post बता दी है कि traffic assistant और station master के लिए केवल CBAT यहनी computer based aptitude test होगा बाकी कुछ post है दोस्तों जैसे की जिनमें typing है उनमें typing skill test लिया जाएगा goods guard हो गया दोस्तों यह जो की apprentice हो गया इनमें यहाँ पर किसी परकार का skill test जो CBT 1 qualifying in nature है typing test यह फिर skill test यह फिर computer based aptitude test आपका केवल qualifying in nature रहने वाला है तो उमीद करता हूँ कि दोस्तों आपको सारी जानगा ही जो है इस वीडियो के मादिम से मिल गई होगी अगर कोई भी doubt हो कोई भी question यह फिर कोई भी बात जो मैंने आपको इस वीडियो में नहीं सेट चला रखा है तो जुरूर से जाएगा अनकेडमी पर फोलो कर दीजेगा और जल्दी से apply कर दीजा दोस्तों सोच समझ कर apply कीजिएगा क्यूंकि बाद में आप modification यह आपर नहीं कर पाएंगे तो मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में तब तक के लिए बने रही है मारे साथ इंडियन रोजगार पर जय हिंद जय भारत